बच्चो आज हम गुढल का फूल बनाना सीखेंगे गुढल का फूल बनाते समय ये बात ध्यान रखनी है कि उसमें हमेशा 5 पत्तियां होती है तो सबसे पहली पत्ति हमें इस तरह की बनानी है ये सबी पत्तियां लाल रंकी होती है ये नॉर्मल पत्ती हमने बनाई उसके बाद टेडी बियर के कान जैसी दो शेप हमने बनाई एक और दो ध्यान रखना इन दोनों पत्तियों का जुकाव नीचे की तरफ होगा इसके बाद एक डबल लाइन बनाई जो ये बताएगी कि ये पत्तियां साइड से मोड़ी हुई है तो ये हमारी पत्ती बनी एक दो और तीन इसके बाद ये चार नंबर और ये पांच नंबर अब इसे ध्यान क्या रखना है आपको अगर आप बिल्कुल ध्यान से इसे देखें तो ये लगभग ये गोले के अंदर बनी हुई शेप आपको नजर आएगी और पांच पत्तियां बनने के बाद आपको क्या करना है ये शेप इसके अंदर से निकालनी है जिस पर की पराकर्ण लगे हुए होंगे इस तरह से यहां से थोड़ी बहुत लाइने आप बना सकते हैं क्यूंकि इसमें रंग हम आउट लाइन के द्वारा भरेंगे तो ये लाइने बाद में सुन्दर लगेंगे अर्वारा भरेंगे